एक वो भी बन।
नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर वायरा की। आपका स्वागत अभिनंदन है फाइव मिनट स्टोरी पर। कैसे हैं आप? हाँ जी, मैं आज आपको बताने जा रही हूँ एक मज़ेदार कहानी। कहानी जो इसलिए बताने जा रही हूँ क्योंकि ये शिवरात्रि है एक मार्च की और आपको ये पता चले कि शिव शंकर की पूजा से क्या लाभ होता है। आपको पता है एक बार शिवजी जी के मंदिर में रात के समय में एक चोर घुस आया। चोर ने जो है चोरी करने के लिए दिया जलाने के बारे में सोचा क्योंकि काफ़ी अंधेरा था। अब वो समझ नहीं पा रहा था कि मैं चोरी कैसे करूँ। तो उसने क्या किया, अपने कपड़े को फाड़ा, उससे बत्ती बनाई, वहाँ एक मिट्टी का दिया था, उसमें तेल डाला और वहीं मंदिर से लेकर और अपनी फटे हुए कपड़े से बत्ती बनाकर जला दी। और शंकर भगवान इतने प्रसन्न हो गए कि शंकर भगवान ने सोचा वाह कितना अच्छा मेरा भक्त है। बोले है ना कि मेरे लिए इसने अपने कपड़े फाड़ कर दिया जलाया, तो उन्होंने सोचा मैं इसे कुबेर बना दूँ और उन्होंने उसे कुबेर बना दिया। उन्हीं कुबेर की अब हम पूजा करते हैं। कुबेर जब बहुत बड़े हो गए, कुबेर ने सोचा अब मैं बहुत बड़ा बन गया हूँ, कुबेर हो गया हूँ, आज मैं अपने घर पे डिनर में सबको बुलाता हूँ। तो कुबेर ने छत तैतीस करोड़ देवी देवताओं को अपने घर में डिनर पर बुलाया। तो उन्हें नारद जी मिले। नारद जी ने कहा, अरे चोर, तू आज कुबेर बन गया है और तूने तैतीस करोड़ देवी देवताओं को अपने यहाँ डिनर पर बुलाया, लेकिन तूने शंकर भगवान को नहीं बुलाया। तो बोलते हैं, ओ कुबेर जी, ओ सॉरी सॉरी, मैं ना उन्हें बिल्कुल बुलाना भूल गया, लेकिन कोई बात नहीं, मैं अभी उन्हें बुला कर लाता हूँ। और कुबेर जी शंकर भगवान के पास पहुँच गए कि आज रात को मेरे यहाँ भोज है, आपको उस भोज में मैं इन्वाइट करने आया हूँ, आप ज़रूर आना। शंकर भगवान ने कहा, ये पार्टीज़ वार्टीज़ में तो मैं जाता नहीं हूँ, मैं तो यहाँ हिमालय पर ही ठीक हूँ, लेकिन मेरा बेटा आपके यहाँ पर ज़रूर आएगा, मेरा छोटा बेटा गणेश आएगा। बोले गणेश वो तो इतना छोटा सा है, वो क्या खाएगा, वो आएगा तो फिर क्या आनंद आएगा, लेकिन आप कहते हैं तो ठीक है, मैं गणेश का इंतज़ार करूँगा। तो शंकर भगवान मुस्कुराने लगे, कहते तो वक्त बताएगा कि गणपति जी जो है वो क्या खाएंगे क्या नहीं खाएंगे, तुम गणेश का इंतज़ार करना। इधर जो कार्तिकेय इधर कार्तिकेय जी ने सोचा और अपनी माँ के पास जाकर बोला कि मैं बड़ा बेटा हूँ आपका और पापा ने गणेश जी को कुबेर के यहाँ भोजन खाने के लिए भेज दिया, इनविटेशन आया तो अपने बड़े बेटे का नाम लेना चाहिए ना। तो माँ ने कहा कि कोई बात नहीं, पिता ने अगर कोई चीज़ सोची है तो वो अच्छे के लिए सोची होगी, तुम पिताजी को जो कर रहे हैं वो करने दो। और वो जाकर पार्वती माँ ने, जैसे एक माँ हमेशा शिकायत करती तुम क्या करते हो, देखो तुम्हें बड़े बेटे का नाम लेना चाहिए, जब घर में दो बेटे होते हैं तो हमें सोचना चाहिए, तुमने क्या किया, तुमने जो है कार्तिकेय का नाम नहीं लिया। तो शंकर भगवान फिर से मुस्कुराए और बोले कि तुम वक्त का इंतज़ार करो। अब इधर जी कुबेर की जो पत्नी थी वो भोजन की तैयारी कर रही थी। समय से पहले गणपति महाराज वहां पहुंच गए और समय से पहले पहुंचकर बोले कि मैं भोज करने आया। तो कुबेर की पत्नी ने बोला कि आप इतनी जल्दी कैसे आ गए, भोज का समय तो शाम का है। तो उन्होंने जाकर अपने पतिदेव कुबेर से कहा, कुबेर की पत्नी की बात सुनकर उन्होंने कहा चलो तुम्हारा देवर है, छोटा भाई है, आया है तो भोजन करा दो, चूहे जैसा तो उसका पेट है, कितना और फिर क्या था, गणपति महाराज जी ने भोजन करना शुरू करा और 33 करोड़ देवी देवताओं के लिए जो भोजन बना था, गणेश जी महाराज मात्र 15 मिनट में सारा भोजन खा गए। इधर कुबेर जी की जो पत्नी थी वो बड़ी परेशान हो गई। उन्होंने कहा अब तो कच्चा गेहूं और चने की दाल पड़ी है, बोले वो भी ले जाके रख दो। गणपति महाराज कच्चा गेहूं और कच्ची चने की दाल भी खा गए। अब कुबेर जी बड़े परेशान हो, वो समझ गए कि मुझसे कुछ गलती तो हुई है। वो भागकर शंकर भगवान के पास गए। शंकर भगवान ने कहा तुम तो कह रहे थे गणेश छोटा सा है, वो क्या खाएगा, और तुम मुझे इनवाइट करने आए थे, तुमसे तो मेरे बेटे को भोज नहीं कराया जा रहा। कुबेर ने कहा हे प्रभु, मुझसे माफ़ी, गलती हो गई है, प्लीज़ चलकर गणेश का पेट भरो। आपको पता है भोलेनाथ ने क्या किया, मात्र एक दूर्वा, एक घास का टुकड़ा उठाया दूर्वा और गणेश जी को खिला दिया और उनका पेट तुरंत भर गया। तब से ही गणपति महाराज जी को दूर्वा, हरी हरी घास चढ़ाई जाती है। तो ये हैं हमारे गणपति महाराज, आप भी उन्हें घास अर्पण कीजिए, जितना मर्जी भोजन करा दीजिए, जितना मर्जी भोजन करा दीजिए, लेकिन जब तक आप उन्हें दूर्वा अर्पण नहीं करते तब तक उनका भोजन, उनका पेट नहीं भरता और उनका जो पेट है वो भोजन से अधूरा रह जाता है। तो ये हैं हमारे गणपति महाराज और उम्मीद है आपको मेरी आज की कहानी ज़रूर पसंद आई होगी। कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखिएगा। ऐसे शंकर भगवान जो मात्र कपड़े का चोर का भी किस्मत बदलकर उसे कुबेर बना सकते हैं, आपकी और मेरी किस्मत किस तरह से बदल सकते हैं। इसलिए तो कहती हूँ प्रदोष का व्रत रखो, सोमवार का व्रत रखो। महाशिवरात्रि एक मार्च की है, क्या करना है इस बार महाशिवरात्रि पर? शिव पुराण करवानी है, भागवत करवानी है, रुद्राभिषेक करवाना है, शिव को कैसे मनाना है, दिन है मंगलवार का, तो कैसे आप इस बार महीने की शिवरात्रि मनाएंगे और मैं आपको कितने ज़बरदस्त उपाय बताऊंगी। इसके लिए मेरे मेन चैनल पर जिसमें मैं ज्योतिष की बात करती हूँ उसे सब्सक्राइब करिए, उस पर जुड़िए और BELIEVE IN KARMA- पर भी मुझे फॉलो कीजिए, Instagram पर मुझे Facebook पेज पर फॉलो कीजिए। और आपसे निवेदन है कमेंट्स में जय माता दी लिखिए, चैनल को आगे बढ़ाइए, ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ प्लीज़ इस स्टोरी को शेयर कीजिए। फिलहाल दीजिए इजाज़त, अपना और अपनों का रखिएगा खास ध्यान। जय माता दी।